ट्रांस्फर्मर बलास्ट होने से विजली विभाग के कर्मी समीद दो लोग गंभी रूप से जुल से धनबाद को लांचल में आज फिर से एक बड़ी दुरगटना देखने को मिले जिले की विजली पारा इलागे में स्यामकुझ अपाइटमेंट परिसर में रिपैरिंग के बाद एक ट्रांस्फर्में बलास्ट के दोरां दो लोग बुरी तरह से जुलस गे गायलों में बिजली विभाग का एक कर्मी विजे कुमार और अपाइटमेंट का गार्ड जवाहर परशाथ सामिल है दो लोग को गंभी रवस्ता में सनम्म सियच लाया गया धनबाद के स्यामकुझ अपाइटमेंट में अवस से ट्रांस्फर्मर खराब थी विभाग या अवियंता समीत विजली विभाग का लाइनमेंट संजय यादव एवं अन्यक कर्मी उन्हें उसे रिपेर करने पहुंची थे रिपेरिंग के बाद विजली चालू कर दिया गया लेकिन महस 15 मिनिट के बाद जोड़दार प्लास्ट हुआ और उसमें निकलने वाली आग के लप्टो में अपैट्मेंट के गाड जवाहर परसाद एवं कर्मी विजे कुमार को अपने जद में दे लिया आनन फानन में दोनों को इलाज के लिए विधायक पर्तिनीधी के सहयोग से एसनिमम सियच लाया गया जहां प्रारंबिक इलाज के बाद एक सक्स को बोकारो रेफर कर दिया गया वहीं खायल के बेटे ने हस्पताल प्रबंधन पर लापरवाही का आरोप लगाती हुए बताया कि जिले के सबसे बड़े हस्पताल में टेट्वेक इंजेक्सन, स्लाइन, सिवरेलेक्स, जलन, रोकने का जेल समेट अन्य दवाईयां मौजूद नहीं थी सब कुछ खरीद कर मंगवाया गया तक जाकर इलाद सुरूई प्रेडे के जगा पर all ऊक्ना पिर फिरार्म ज्टह सब लाइब है किdhp नहीं उसमें उसमें एक शक दिया है उसी से ये नौब होई है यह तो यह लेकिन लोग तो ट्रास्फर्मर के उपर में ने थे नीचे में थे घड़चे में टेल जो फेका हना उसी का लगा हुआ है ट्रास्फर्मर का जो टेल रहता है वो तो हिट रहता है वो ही टेल लगा है